हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 36 साइज़ का back neck design मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का कपड़ा है। अस्तर के कपड़े को हमें अपनी तरफ फोल्ड करके रखना है इस तरीके से, और जितनी भी लेंथ आप लेना चाहते हैं अपने बैक पार्ट की, उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आप लीजिएगा। मैंने एक लाइन ड्रॉ करके नीचे से कपड़े को सीधा कर लिया है और टोटल लेंथ ली है मैंने यहाँ पर साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह इंच मुझे तैयार रखनी है। और डीप नेक के अकॉर्डिंग थर्टी सिक्स साइज़ में, छत्तीस साइज़ में शोल्डर रखे हैं साढ़े पाँच इंच और आर्म होल्स लिए हैं पौना छः इंच। शोल्डर लिए हैं साढ़े पाँच इंच, आर्म होल्स लिए हैं पौना छः इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लिया है नौ इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन का। हाफ इंच हम बाहर की तरफ करते हुए इस तरीके से तिरछी लाइन यहाँ पर ड्रॉ करेंगे और बाहर वाली लाइन से ही हम आर्म होल की गोलाई कर देंगे इस तरीके से। ये हमें डीप नेक में ही करना होता है। कमर का मेजरमेंट लेंगे, कमर है तीस इंच, उसका फोर्थ पार्ट होगा साढ़े सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लेंगे बैक पार्ट की प्लेट्स के लिए। मार्किंग हमारी कंप्लीट हो गई है बैक पार्ट की। अब हम इसे कट कर लेंगे। इस तरीके से हमें बैक पार्ट को कट कर लेना है और इसके बाद हम इसे मेन फैब्रिक पर रखकर भी कट कर लेंगे। ये मेन फैब्रिक के इसके साइड में जो प्लेन फैब्रिक है इससे हम डिज़ाइन बनाएंगे, तो इसे हम कट करके अलग रख देते हैं। और जो मेन फैब्रिक है उस पर हम मैंने यहाँ पर बैक पार्ट को कट कर लिया है इस तरीके से। गले के लिए मेज़रमेंट लेंगे। नेक विड्थ रख रही हूँ मैं दो टू पॉइंट फाइव इंच, ढाई इंच रखी है और नेक की लेंथ रख रही हूँ मैं ग्यारह इंच, इलेवन इंच नेक की लेंथ ली है। नीचे से नेक विड्थ मैंने टू पॉइंट फाइव इंच ही ली है। अगर आप थोड़ा सा ब्रॉड रखना चाहते हैं तो आप थ्री इंच तक ले सकते हैं। और इस तरीके से पहले हमें स्क्वायर एक बॉक्स बना लेना है गले के लिए। यहाँ पर हमें मार्किंग करनी है, एक एक मार्किंग हम करेंगे साढ़े आठ इंच पे और नीचे से विड्थ में लेंगे तीन इंच। इस तरीके से एक बॉक्स हमें ऊपर की तरफ बना लेना है और हम यहाँ पर ड्रॉ करेंगे round shape. Round shape draw करेंगे, फिर हमें डेढ़ इंच पर एक मार्किंग करनी है और एक राउंड शेप हमें नीचे की तरफ बनाना है इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से एक बॉक्स हम नीचे की तरफ बना लेंगे। ये बॉक्स बनाने के बाद और नीचे से राउंड शेप देने के बाद हम इसे कट कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमें इसे कट करना है।
तो हमारा यहाँ पर देखिए बैक पार्ट भी कटिंग हो गया है और नेक को भी हमने कट कर लिया है। अब मैंने लिया है यहाँ पर paper pasting. Paper paper pasting को आपको डबल फोल्ड करके रखना है और इस तरीके से आप यहाँ पर इसे रख लीजिए, पिन लगा लीजिए और नेक के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, पेन से आपको मार्किंग करनी है और इसके बाद साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए मार्क कर लेना है और इसे कट कर लेना है। थोड़ा सा मैंने नेक को गहराई करी है यहाँ पर। अब हमने इस तरीके से देखिए यहाँ पर साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेते हुए मार्किंग करने के बाद इसे हम कट कर लेंगे। तो बहुत ही सिंपल सोबर ये नेक डिज़ाइन है जो कि आप इस तरीके के जो कढ़ाई वाले ब्लाउज़ होते हैं, वर्क वाले ब्लाउज़ होते हैं, उनमें आप इसे बना सकते हैं। अस्तर का हमें एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है और उसके ऊपर पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से अटैच करके सिलाई लगा देनी है। अगर आप चाहें तो इसे प्रेस से भी आप चिपका सकते हैं, नहीं तो आप इस तरीके से सिलाई लगाकर भी इसे अटैच कर सकते हैं। सिलाई लगाने के बाद मैं इसे अलग रख दूँगी और मेन फैब्रिक और अस्तर के कपड़े को हम साथ में यहाँ पर जॉइंट करेंगे। तो मेन फैब्रिक को हमने उल्टा रखना है ऊपर की तरफ से और यहाँ पर अस्तर के फैब्रिक को इस तरीके से रखेंगे। पिन लगा लेनी है। पिन लगाने के बाद हम एक कॉर्नर की सिलाई लगाकर यहाँ पर इस तरीके से देखिए नेक को अटैच कर देंगे। नेक को हमने अटैच कर दिया है, नेक पे सिलाई लगाई है। इसके बाद हम साइड से सिलाई लगा लेंगे अच्छे से हाथ से फिनिशिंग करते हुए। फिनिशिंग के साथ यहाँ पर हम बैक पार्ट को मेन फैब्रिक के साथ यहाँ पर अटैच कर लेंगे और हमेशा आप थोड़ा मेन फैब्रिक को साइड से थोड़ा बढ़ाकर ही कट करें ताकि बैक पार्ट अच्छे से यहाँ पर जॉइंट हो जाए। इसके बाद हमें यहाँ पर देखिए क्या करना है, इस तरीके से फैब्रिक को कट कर देना है। पहले हम गले के यहाँ से कट करेंगे, फिर उसके बाद साइड से भी एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक पूरा हमें कट करके अस्तर के बराबर कर देना है यहाँ पर। इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, हमने ब्लाउज़ का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दिया है। अब हमें पेपर पेस्टिंग का जो हमने गला तैयार किया है उसका भी एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करने के बाद हम इसे इस तरीके से साइड से फोल्ड कर लेंगे कपड़े को। कपड़े को हमने साइड से फोल्ड कर लेना है फिनिशिंग के साथ। तो हमारा ये pattern तैयार हो गया है। अब हमें ये देखिए यहाँ पर इसे अटैच करना है। तो अटैच करने के लिए आप यहाँ पर पिन लगा लें। नीचे की तरफ से भी अगर आप चाहते हैं तो इस तरीके से पिन लगा सकते हैं। और एक पैर का मार्जिन रखते हुए यहाँ पर मशीन का जो एक साइड का फुट होता है वो कवर करते हुए सिलाई आपको अच्छे से फिनिशिंग के साथ यहाँ पर लगानी है इस तरीके से। ये देखिए, तो पूरे ही नेक पर हम इसी तरीके से सिलाई लगाकर इसे कंप्लीट कर लेंगे और सिलाई मैंने लगा ली है। इसके बाद इसका जो बीच का फैब्रिक है वो हम कट करके निकाल देंगे और पूरे ही गले के pattern पर हम छोटे-छोटे से कट लगा लेंगे। कट लगाने से जो गला है वो बहुत ही अच्छी तरीके से पलट जाता है। तो इस तरीके से आप कट लगा लें। और कट लगाने के लिए अगर आप ये कटर का यूज़ करेंगी या आपको टेलरिंग शॉप पर आसानी से मिल जाता है, तो इससे जो कट है नेक पे वो बहुत ही अच्छी तरीके से लग जाते हैं। तो हमें यहाँ पर सिर्फ सिलाई के पास तक ही कट लगाने हैं। अब हमें गले को पलट लेना है। देखिए इस तरीके से हम गले को पलट कर सीधा कर लेंगे और यहाँ पर इस तरीके से कॉर्नर्स निकाल लेने हैं गले के। अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम कॉर्नर्स निकाल लेंगे। अब हमें गले को पलट कर सीधा कर लेना है। ये देखिए गले को, गले की जो पट्टी है, जो कैनवास है, उसे आपको अच्छे से हाथ से फिनिशिंग करते हुए अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। और यहाँ पर हम एक कॉर्नर की सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमें सिलाई लगाकर इसे पूरा ही गले को कंप्लीट कर लेना है। इसके बाद हम सेंटर मार्किंग करेंगे और यहाँ पर इस तरीके से प्लेट्स डाल लेंगे कपड़े को फोल्ड करके। तो 4.5 इंच की लेंथ में मैंने यहाँ पर साढ़े चार इंच की लेंथ में प्लेट्स डाली हैं और अब हमने नीचे की तरफ कमर पट्टी लगा लेनी है। कमर पट्टी मैंने डेढ़ इंच चौड़ाई में ली थी और इसे एक तरफ से फोल्ड कर लिया है। नीचे से आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए हमने कवर पट्टी को लगा लेना है। एक सिलाई हम पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगाएंगे, फिर हम कमर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे इस तरीके से। ये देखिए तो ये हमारा जो पार्ट है वो कंप्लीट हो गया है। बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है। तो हम सिर्फ इसमें डोरी का यूज़ कर रहे हैं, तो उसके लिए हम फैब्रिक लटकन बनाएंगे। तो इसके लिए इस तरीके से फैब्रिक को आपको एक फोल्ड करना है, फिर इस, आ, इसमें आपको इस तरीके से इसे फोल्ड करना है और फिर एक डबल फोल्ड करना है। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद हम इसे कट कर लेंगे नीचे की तरफ से। तो यहाँ पर हमारे चार पीसेस कट हो गए हैं अस्तर वाले, इस तरीके से देख सकते हैं आप, चार पीसेस कट हो गए हैं। अब हम इसे मेन फैब्रिक जो है हमारा साइड से निकला था प्लेन फैब्रिक, उस पर रखकर इस तरीके से स्टिच कर लेंगे। मेन फैब्रिक के भी आपको चार पीसेस कट करने हैं।
एक पैर का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगाई है और हमने इसे इस तरीके से फोल्ड कर देना है अंदर की तरफ। इसे पलट कर सीधा करना है। इसके बाद एक कॉर्नर की सिलाई लगा लेंगे हम। इसके बाद साइड से सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे निकाल के इस तरीके से। इसके ऊपर हमें लेस का यूज़ करना है, तो मैंने यहाँ पर देखिए ये वाली लेस ली है और इसे मैं इस तरीके से लगा अटैच कर दूंगी नीचे की तरफ। तो चा, चारों जो हमारे फैब्रिक लटकन है उनके ऊपर हमें नीचे की तरफ ये लेस लगा लेनी है। तो फैब्रिक लटकन पर लगाने के लिए अगर आप इस तरीके की कंगूरे वाली लेस का यूज़ करते हैं तो गोटे वाली जो लेस होती है वो बहुत ही इस पर सुंदर लुक आएगा, अच्छा लगेगा। तो हमारी जो फैब्रिक लटकन है वो लेस लगाने से और भी ज़्यादा सुंदर दिखेगी। तो ये फैब्रिक लटकन हमने रेडी कर ली है। अब आपको डोरी लेनी है। डोरी के अंदर फैब्रिक लटकन को इस तरीके से रखना है और सिलाई लगा देनी है। अच्छे से आप यहाँ पर इसे पक्का कर लें। तो आपको इसी तरीके से बाकी लटकन भी तैयार कर लेनी है। अब मैं यहाँ पर दूसरी लटकन भी इसी तरीके से तैयार कर लूँगी। सिलाई के पास तक आप फैब्रिक को कट कर लें। ये देखिए इस तरीके से हमने ये तैयार कर लिए हैं और चारों लटकन रेडी हो गई है। अब हम इसे ब्लाउज़ पर लगाएंगे। तो ऊपर वाली जो लटकन है वो आपको डेढ़ इंच की गैप पर लगानी है, ऊपर कंधे पे से। दोनों तरफ आप अच्छे से नाप करके यहाँ पर डोरी को अटैच कर दें। ये देखिए, तो नीचे की तरफ भी हम यहाँ पर इसे अटैच कर देंगे। तो ये वाला जो कॉर्नर है इस कॉर्नर पर भी आपको अच्छे से इसे लगा करके पक्का कर लेना है और दूसरे कॉर्नर पर भी पक्का कर देना है। तो इसी के साथ ही हमारा डिज़ाइन जो है वो बन करके कंप्लीट हो गया है। फ्रेंड्स, आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।